Hello friends, welcome back to Sansi. Friends, ये हमारा सेकंड लेक्चर है linear algebra का और इसमें मैं डिस्कस करने वाला हूँ vector space के बारे में, राइट। तो vector space क्या होता है इसके बारे में हम लोग जानकारी लेंगे और इसके डेफिनेशन को देखेंगे, ठीक है। vector space, तो vector space की पहले डेफिनेशन देखते हैं और फिर इसको आगे हम बढ़ाते हैं। A vector space is a set V on which two operations plus and multiplication are defined, ठीक है, called vector addition and scalar multiplication. यानी कि vector space is a set of V, is a set V on which, मतलब ये vector space तभी हो सकता है वो दो ऑपरेशन पे डिफाइन होता है, एक पॉजिटिव और एक मेरे पास होता है मल्टीप्लिकेटिव, ठीक है। जो मेरा पॉजिटिव होता है और उसके लिए हमारे पास कुछ कंडीशंस होती हैं, और मल्टीप्लिकेटिव इसके लिए मल्टीप्लिकेशन इसके लिए भी मेरे कुछ ए, क्या होती हैं प्रॉपर्टीज़ होती हैं। यानी कि मैं इसको ये बोल सकता हूँ कि वेक्टर एडिशन को एक अनदर भी नेम होता है, इसको बोलते हैं हम लोग क्या, इसको बोलते हैं इंटरनल कंपोजिशन, ठीक है। ये मेरा इंटरनल कंपोजिशन होता है और इसको हम लोग बोलते हैं, इसके मल्टीप्लिकेशन को बोलते हैं, ये मेरा एक्सटर्नल कंपोजिशन होता है, ठीक है। तो यानी vector space दो कंपोजिशन भी डिफाइन करेगा, इंटरनल कंपोजिशन और एक्सटर्नल कंपोजिशन। तो मोस्टली वैसे अगर मुझे चेक करना है कभी vector space तो हम आपको ये बता रहे हैं, जनरली अगर vector space चेक करना है तो दो प्रॉपर्टी मोस्टली चेक के लिए करिए। मान लो आपके पास vector space सेट वी है और आपके पास यहाँ पे स्केलर कोई मान लीजिए एफ है, ठीक है। तो आप क्या करते हैं कि वी के कोई दो मेंबर लीजिए और उनका सम करिए, ठीक है, और सम करने के बाद अगर वो भी मेरा वी में बिलोंग कर जाए तो उसको बोलते हैं वेक्टर एडिशन। एंड आप क्या करिए कि एक कोई कांस्टेंट के लीजिए और उसको हम वी के साथ यानी किसी सेट के यानी वी के कोई मेंबर है उसके साथ आप मल्टीप्लिकेशन कराइए और वो भी अगर मेरा सेट वी का ही मेंबर निकलता है तो मैं बोलता हूँ कि मोस्टली वैसे इन प्रॉपर्टी से चेक करके हम लोग पता कर सकते हैं, लेकिन मैं आपको डिफाइन करके दिखाता हूँ कि इंटरनल कंपोजिशन जो है वो क्या क्या सेटिस्फिकेशन करेगा, वो क्या क्या सेटिस्फाई करेगा, ठीक है। साथ में हम लोग ये भी जानेंगे और vector space से रिलेटेड जो भी हमारे पास यहाँ एग्जाम्पल्स होंगे हम लोग उसके बारे में भी देखेंगे यहाँ, ठीक है। तो आई थिंक इधर से आपको ये चीज़ क्लियर हो चुकी है। अब हम लोग आगे बढ़ाते हैं मामले को। तो पहले हम लोग समझते हैं कि जो हमारे पास इंटरनल कंपोजिशन यानी वेक्टर एडिशन है वो क्या कहता है, उसके बारे में जानकारी लेते हैं। तो वो पहली कंडीशन सेटिस्फाई करेगा, वो कंडीशन क्या होगी वो मेरे पास हो जाएगी। पहला मैं आपको बता रहा हूँ कि वो क्या होना चाहिए, यू प्लस पर, ठीक है, अबेलियन होना चाहिए। क्या होना चाहिए, अबेलियन, अबेलियन ग्रुप होना चाहिए। अबेलियन ग्रुप जानते हो कि वी प्लस के लिए, यानी कि पॉजिटिव ऑपरेशन के लिए वो अबेलियन ग्रुप होना चाहिए। अबेलियन ग्रुप के लिए जानते हो आप कितने प्रॉपर्टीज हमारे पास होती हैं। अबेलियन ग्रुप के लिए हमारे पास फाइव प्रॉपर्टीज होती हैं। क्लोजर होता है, कॉम्पिटेटिव होता है, एक एसोसिएटिव लॉ होता है, एक एडिटिव एडिटिव इनवर्स होता है, एडिटिव आइडेंटिटी होता है। मेरे पास ये चार प्रॉपर्टीज, पाँच प्रॉपर्टीज होती हैं और एक मतलब इनको अगर हम सेटिस्फाई करा देते हैं तो हम कहते हैं कि वो ग्रुप मेरा क्या होगा, अबेलियन ग्रुप होगा, ठीक है। जिस ऑपरेशन के लिए आप करते हैं, एडिशन के लिए, मल्टीप्लिकेशन के लिए, जिस ऑपरेशन के लिए करते हैं। तो क्लोजर ग्रुप, क्लोजर प्रॉपर्टी क्या होता है, आई, ठीक है, वो आप लोग को रिमेंबर भी होगा कि कोई हमने कोई वेक्टर से वी से हमने कोई दो मेंबर लिए, उनका एडिशन किया तो उसे वेक्टर में बिलोंग कर जाए, इसको बोलते हैं क्लोजर प्रॉपर्टी। कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी क्या होता है, दो वेक्टर लो, उनका सम करो और रिवर्स कर दो, दोनों इक्वल होने चाहिए, ठीक है। इसी तरह एसोसिएटिव डिफाइन होता है, existence of identity and existence of inverse. तो ये हमारे पास डिफाइन होते हैं। तो I think या तो आप लोग को आता ही है, ठीक है। अब मुझे ये समझना है, ये याद रखना कि एडिटिव इनवर्स भी हमारे पास डिफाइन होता है, ये एडिटिव इनवर्स भी डिफाइन होना चाहिए और ये एडिटिव आइडेंटिटी भी डिफाइन होना चाहिए, ठीक है। तो यानी कि अगर आप यहाँ पर डिफाइन कर रहे हैं, यानी vector space डिफाइन कर रहे हैं, तो यहाँ पे ये सारी कंडीशन किसके लिए ऑपरेशन होती हैं, ये ऑपरेशन के हमारे इंटरनल कंपोजिशन के लिए डिफाइन होता है। तो इंटरनल कंपोजिशन के लिए इतनी बातें डिफाइन हो जाती हैं, ठीक है। तो नहीं, जब भी vector space डिफाइन करने के बाद आएंगे तो आप यहाँ पे दो बातें पहले डिफाइन करेंगे, एक इंटरनल कंपोजिशन, एक एक्सटर्नल कंपोजिशन। अगर ये दोनों डिफाइन हो रहा है तो फिर अदर हम चर्चा करेंगे, पहले इन दोनों पे ही चर्चा करके हम लोग चेक कर सकते हैं कि हमारा vector space है या नहीं, ठीक है। फिर जैसे कि हम आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट एक्सटर्नल कंपोजिशन के बारे में बात करते हैं। तो यहाँ पर हमारे पास आ गया, ठीक है, कि सेकंड हमारे पास क्या है, स्केलर मल्टीप्लिकेशन या फिर एक्सटर्नल कंपोजिशन के बारे में बात कर रहे हैं। तो is define between real numbers and scalars, real numbers and scalars, जो भी स्केलर्स होंगे उसके लिए हम डिफाइन करेंगे, ठीक है, एंड वेक्टर्स। तो and must satisfy the following condition. तो पहली कंडीशन क्या सेटिस्फाई करता है, क्लोजर, ठीक है, वो हमारे पास क्या होना चाहिए, याद रखना कि ये वेरी इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी है आपके लिए, क्लोजर ये इसकी मतलब कि अगर हम कोई सी लेते हैं, सी मेरा एक कांस्टेंट है, अब वो जरूरी नहीं रियल नंबर हो, वो किसी फील्ड का मेंबर मान सकते हो आप, किसी फील्ड का मेंबर है मेरे पास, और वी मेरा किसी वेक्टर का मेंबर हो गया, ठीक है, फॉर ऑल लगा लो आप, ठीक है। अगर ऐसा है तो सच that हो, अगर ये मेरा क्या कर रहा है और अगर मैं इनका प्रोडक्ट कर रहा हूँ और वो बिलोंग कर जाए वी में, तो आप कहते हैं कि स्केलर मल्टीप्लिकेशन प्रॉपर्टी होल्ड होती है, ठीक है। तो ये आपके पास होनी चाहिए। और साथ ही साथ मेरे पास बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी है डिस्ट्रीब्यूशन ला, उसको भी आप होल्ड कराना चाहिए, ठीक है, तो वो भी ध्यान देना है आपको। तो सेकंड हमारे पास लास्ट है, जो इसके आगे नेक्स्ट हमारे पास है वो डिस्ट्रीब्यूशन ला है। याद रखना कि इसका क्लोजर प्रॉपर्टी इसके स्केलर मल्टीप्लिकेशन के लिए था और जो वेक्टर एडिशन के लिए था। देखो वेक्टर एडिशन के लिए हम लोग क्लोजर प्रॉपर्टी क्या देखे थे, वेक्टर एडिशन के लिए क्लोजर प्रॉपर्टी ये देखें कि मान लिया कोई दो मेंबर हमने लिया वी के, ठीक है, कोई दो मेंबर लिया वी से, ठीक है, एनी, और ये आप दिखा देते हैं कि u plus we करें और वो भी हमारा क्या होना चाहिए, वी में होना चाहिए। तो वेक्टर एडिशन में हमने देखा, बाकी मोस्टली जो होते हैं उनको तो आप डिफाइन करते ही रहेंगे। ये हमारा क्लोजर प्रॉपर्टी था वेक्टर एडिशन के लिए। और इसके अलावा मल्टीप्लिकेशन के लिए मेरे पास क्या था कि आप अगर कोई फॉर ऑल, आप अगर मान लो कोई मेंबर लेते हैं सी फील्ड से और कोई वेक्टर लेते हैं, ठीक है, वेक्टर सेट से, और यहाँ पे क्या करते हैं इम्प्लाइज that अगर वो मेरे पास इनका प्रोडक्ट करिए, मल्टीप्लिकेशन करिए, ठीक है, और अगर वो किसी वी के मेंबर हो जाते हैं तो मैं कहूँगा कि मेरा क्या होगा, ये स्केलर मल्टीप्लिकेशन होगा, ठीक है। तो I think ये आपको बात समझ में आ गई। फिर उसके बाद डिस्ट्रीब्यूशन लॉ आता है। Distribution law for all number C, यानी कि सभी स्केलर के लिए बात हो रही है, एंड ऑल वेक्टर्स, यानी सभी वेक्टर की बात हो रही है। अगर आप ऐसा करेंगे तो यहाँ पे सी है, सी इंटू और ऐसा करेंगे तो ऐसा हो जाएगा। तो डिस्ट्रीब्यूशन लॉ आप लोग तो I think जानते भी होंगे, ठीक है। मेरे पास दो स्केलर हो गए वेक्टर के साथ। पहले तो क्या हुआ, एक स्केलर दो वेक्टर के साथ, ठीक है, फिर उसके बाद दो स्केलर का सम एक वेक्टर के रिस्पेक्ट में हमारे पास हो रहा है, उसका मल्टीप्लिकेशन हो रहा है, तो वो किया। और उसके बाद एसोसिएटिव प्रॉपर्टी भी होल्ड होनी चाहिए, जैसे कि यहाँ पे होल्ड है। तो ये नहीं, ये प्रॉपर्टीज हमारे पास कुछ होती हैं, और अगर ये सभी प्रॉपर्टीज होल्ड करती हैं तो मैं कहूँगा कि वो मेरा स्पेस कैसा होगा, vector space होगा। यानी किसी सेट को अगर vector space प्रूव करना है तो आपको ये सभी प्रॉपर्टीज जो मैंने आपको बताई हैं, ये सभी प्रॉपर्टीज आपको क्या करनी पड़ेंगी, सेटिस्फाई करनी पड़ेंगी, ठीक है। तो I think आपको इतनी बात समझ में आ चुकी है। ये सभी प्रॉपर्टीज अगर सेटिस्फाई करते हैं तो मैं कहूँगा हाँ वो vector space हमारा होगा। तो कुछ जनरल स्पेसेस होते हैं जो मैं आपके सामने रखूँगा और आप उनको प्रूफ भी कर सकते हैं कि ये मेरा vector space है या नहीं, ठीक है। तो मैं आपके सामने एक एग्जांपल रख रहा हूँ। वैसे मोस्टली मेरे पास एग्जांपल जो मेन एग्जांपल्स होते हैं वो ये है कि पहली बात तो सॉरी, ये मेरे पास है कि अगर मैं एक रेशनल लेता हूँ, रेशनल नंबर, और उसको अगर रेशनल के यानी कि जो फील्ड हो वो भी रेशनल नंबर हो और अगर सेट भी मेरा रेशनल नंबर होता है, तो ऐसे हमारे पास सब स्पेस vector space को क्या बोलते हैं, ये हमारे पास होता है रेशनल vector space, इसको बोलते हैं रेशनल vector space, ठीक है। अगर मेरे पास यानी कि जो सेट हो ये वेक्टर सेट है मेरे पास, ये वी का इक्वल टू क्यू हो गया मेरे पास, और जो फील्ड है वो भी मेरा क्या हो, एफ इक्वल टू क्यू, तो तब मैं उसको कहूँगा रेशनल vector space, ठीक है, ये बात याद रखना। और अगर मेरे पास मान लीजिए R over the field R है, यानी कि R over the field R है, देखो vector space को क्या बोलते हैं, vector space V over the field F, तो ये मेरे पास जो होता है ये स्केलर के लिए होता है, फील्ड होता है कोई, और वी क्या होता है मेरा vector space होता है, ठीक है। तो यहाँ पे फील्ड भी मैटर करता है। तो अगर ऐसा आता है यानी कि जो सेट वी है ये आर क्या vector space over the field R, ठीक है, अगर ऐसा होता है तो मैं इसको बोलता हूँ real vector space, real vector space, ठीक है। और अगर मेरे पास मान लीजिए यहाँ पे C over the field C आता है तो मैं इसको क्या बोलता हूँ, मैं इसको बोलता हूँ complex vector space, complex vector space, ठीक है। तो ये जनरल कुछ हमारे पास वेक्टर स्पेसेस होते हैं और इनको इस नाम से जानते हैं। ये तभी हो सकता है, इस वेक्टर को मैं तभी रियल vector space बोलूँगा जब इसकी फील्ड कैसी होगी, रियल नंबर होगा, और इस vector space को मैं तभी रेशनल vector space बोलूँगा जब यहाँ पे जो फील्ड होगा वो रेशनल नंबर होगा, और इस vector space को तभी मैं कॉम्प्लेक्स vector space बोलूँगा जब यहाँ पे फील्ड क्या होगा, कॉम्प्लेक्स नंबर होगा, ठीक है। ये तो कुछ जनरल हमारे पास होते हैं, तो इनको आप याद रखें। साथ ही साथ अब यहाँ पे कुछ अदर मैं प्रॉपर्टीज़ बताऊँगा, ठीक है। जैसे कि मान लीजिए मेरे पास गिवन आ गया यहाँ पर पॉलिनोमियल की बात कर लें हम, ठीक है। तो पॉलिनोमियल स्पेस की बात करें हम अगर कि पॉलिनोमियल स्पेस, पॉलिनोमियल स्पेस, ठीक है, पीटी, तो ये भी क्या होगा, ये भी मेरा vector space होगा। कैसे होगा तो मैं आपको बताता हूँ, ठीक है। अगर मेरा पीटी कुछ इस फॉर्म में होता है, पीटी इक्वल टू इस फॉर्मेट में होता है, A naught, A naught plus A one T plus, ठीक है, A two T square plus and so on A N T की पावर एन, ठीक है, फॉर ऑल। यहाँ पे जो एन इक्वल टू होगा वो क्या होगा, वन, यहाँ जो एन इक्वल टू होगा वो one two three and so on, ये होगा, ठीक है। I think यहाँ तक आपको क्लियर हो रहा होगा। अगर ऐसा आता है तो मैं कहूँगा ये वेक्टर एडिशन भी फॉलो करता है मेरे पास, ठीक है, और यहाँ पे ये स्केलर मल्टीप्लिकेशन भी फॉलो करता है, कोई दिक्कत नहीं। अगर कोई भी आप दो पॉलिनोमियल को ऐड करते हैं, जैसे एक पीटी ले लिया हमने कोई और एक कोई हमने क्यूटी ले लिया, और इसको अगर हम ऐड करेंगे तो पक्की बात है कि मेरे पास क्या मिलेगा, पॉलिनोमियल ही मिलेगा। तो ये पक्की बात वेक्टर एडिशन फॉलो करेगा। इसका मल्टीप्लिकेशन का मतलब हुआ किसी भी रे यानी कि पॉलिनोमियल में हम किसी भी स्केलर से अगर मल्टीप्लाई करते हैं तो भी एक पॉलिनोमियल ही होता है वो, ठीक है। तो भी वो क्या होगा, स्केलर मल्टीप्लिकेशन भी फॉलो करेगा। I think आपको ये बात समझ में आ रही होगी। तो जीरो और ये मेरा जो vector space होता है वो जीरो वेक्टर भी फॉलो करता है, वो जीरो वेक्टर भी हमारा होता है, इसलिए मैं इसको कह सकता हूँ कि जीरो पॉलिनोमियल को जीरो वेक्टर पॉलिनोमियल वो डिफाइन कर देंगे, ठीक है। तो ये मेरा क्या होता है कि तीनों को कंडीशन लगभग ओवरऑल फॉलो करता है, तो मैं इसको क्या नाम देता हूँ, इसको मैं vector space बोल सकता हूँ कि पी टी क्या होगा, मेरा एक vector space होगा, ठीक है। P T is a vector space, vector space, तो इसको पॉलिनोमियल vector space बोल सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, I think clear है। सेकंड मेरे पास जो एग्जांपल आ रहा है वो बहुत ही सिंपल एग्जांपल है metric space से रिलेटेड, ठीक है। कि metric space में बात कर रहा हूँ, metric space और यहाँ पे एम एम बाई एन की मैट्रिक्स मेरे पास कोई है, ठीक है, उसके लिए हम ले बात करेंगे। तो ये भी मेरा क्या होगा, ये भी मेरा अगर इसके जो एंट्रीज होंगी यानी कि मैट्रिक्स स्पेस जो मेरा डिफाइन होगा, यानी एम बाई एन की जो मैट्रिक्स स्पेस मेरा डिफाइन होगा और यहाँ पे A J M by N और ये जो ए आई जे है वो किसी फील्ड के मेंबर होंगे, ठीक है, ऐसा। तो इसको मैं क्या बोलूँगा, ये भी मेरा एक vector space होगा ओवर द फील्ड के। तो ये मेरा क्या होगा, एम बाई जो मेरा M matrix space over the field F, ये क्या होगा, ये भी एक vector space का काम करेगा metric space के नाम से, ठीक है। इसी तरह फंक्शन स्पेस होता है मेरे पास, फंक्शन स्पेस क्या होता है वो भी आप जान लें फंक्शन स्पेस के बारे में, ठीक है। फंक्शन स्पेस क्या होता है, फंक्शन स्पेस को हम लोग बोलते हैं कि यहाँ पे कोई भी फंक्शन हो, जैसे कि चाहे वो कंटिन्यूअस हो, चाहे वो, ठीक है, मतलब कैसा भी फंक्शन हो, ऑड फंक्शन हो, इवन फंक्शन हो, ऐसे बहुत सारे फंक्शन होते हैं, ठीक है। उन सभी के लिए भी हम लोग जानेंगे कि अगर फंक्शन की बात करेंगे तो भी मेरा वेक्टर एडिशन और वेक्टर मल्टीप्लिकेशन ही फॉलो करता है। जैसे कि F plus G of X equal to F X plus G of X and इसके मल्टीप्लिकेशन, जैसे कि हमारे पास K of X equal to यहाँ से हो जाएगा आपका के, यहाँ से हो जाएगा आपका के, हो जाएगा एफ एक्स, ठीक है। For all x belongs to, आप जानते हैं कि for all x belongs to एक कोई सेट होगा उससे बिलोंग करेगा फंक्शन, और यहाँ पे के जो मेरा होगा वो किसी एक स्केलर से बिलोंग करेगा, ठीक है, तो कोई दिक्कत नहीं। और यहाँ से अगर आप इनका जीरो वेक्टर दिखाना चाहें तो जीरो वेक्टर भी दिखा सकते हैं। आप ऐसे बोल सकते हैं कि zero of x equal to zero, ठीक है, for all, for all x belongs to capital X, ठीक है, ऐसे आप दिखा सकते हैं। अगर आप फंक्शन मतलब ऐसे एक निगेटिव फंक्शन देखना चाहें, निगेटिव फंक्शन के लिए आप दिखा सकते हैं माइनस एफ, ठीक है, of x equal to minus F x, ठीक है, for all x belongs to capital X. तो आपने देखा है कि निगेटिव ऑफ द फंक्शन करेंगे तो भी हमें मिल रहा है, ठीक है, scalar multiplication, vector addition and zero vector हमें सभी मिल रहा है। तो मतलब ये भी क्या होगा, एक मेरा फंक्शन स्पेस होगा, ठीक है। तो इसको हम क्या बोलेंगे, इसको हम लोग बोलेंगे फंक्शन स्पेस। कोई दिक्कत नहीं है यहाँ तक, आई थिंक समझ में आ रहा होगा, ठीक है। तो प्रॉब्लम ये है कि यहाँ पर अभी वैसे नॉर्मली अभी हम लोगों ने देखा है, प्रॉब्लम ये है कि जितने भी हमने एग्जाम्पल देखे तो जनरल एग्जाम्पल थे। मान लीजिए एक मेरे पास क्वेश्चन आया कि जेड मेरे पास कोई है, ठीक है, और यहाँ पर क्या होता है कि जेड इक्वल टू ऐसे डिफाइन है कि x plus iota y and x बिलोंग्स टू आर, ठीक है, X belongs to R and Y belongs to R, ये दोनों मेरे आर के मेंबर हैं। यानी कि मुझे ये चेक करना, शो करना है या फिर आप चेक बोल सकते हैं चेक करना है कि Z over the field R क्या होगा, vector space होगा, ये मुझे देखना है। तो कैसे, पहले हम लोग क्या करेंगे, पहले हम लोग देखेंगे कि जेड एडिशन पर क्या होगा, ये इज अबेलियन होना चाहिए, ठीक है। और उसके बाद फिर हम लोग देखेंगे कि अब इसका जो स्केलर मल्टीप्लिकेशन है वो भी हमारा होना चाहिए, यानी जेड के लिए हमारे पास इतना वेक्टर एडिशन हो गया, ठीक, स्केलर मल्टीप्लिकेशन होना चाहिए, ठीक है, वो भी आप देखेंगे। जैसे मान लीजिए for all K belongs to F and V belongs to Z, अगर ऐसा हो जाए, एफ मतलब यहाँ पे आर से है, ठीक है। और यहाँ पर अगर ये मैं करूँ कि के वी और करूँ तो वी अगर मेरा जेड में बिलोंग कर रहा है तो ठीक है, ये थर्ड सेकंड प्रॉपर्टी हो जाएगी। और थर्ड प्रॉपर्टी जो मेरी लास्ट होगी, अगर वो ये होगी डिस्ट्रीब्यूशन। डिस्ट्रीब्यूशन कैसे कैसे होगी, उसके तीन पार्ट होंगे मेरे पास, उनको हम लोग देखेंगे यहाँ पर, ठीक है, अलग अलग तरीके से। जैसे कि पहली चीज़ हमारे पास हो गया कि A X plus Y, A X plus Y equal to यहाँ पे क्या होगा, A X plus A Y, ये होना चाहिए फॉर ऑल कि ए बिलोंग्स टू करेगा रियल नंबर से एंड एक्स और वाई बिलोंग करेगा कहाँ से, जेड से। सिमिलरली अगर हम A plus B into X कर देते हैं और ये मेरे पास अगर ए एक्स और प्लस बी एक्स आ जाता है, ठीक है, for all A comma B belongs to real number and X belongs to कहाँ होगा, जेड होगा। सिमिलरली मेरे पास अगर कोई आ जाता है, थर्ड प्रॉपर्टी ऐसी होती है कि अगर ए बी इंटू एक्स किया जाए तो क्या आना चाहिए, ए बी इंटू एक्स आ जाए, और for all A B belongs to real number and X belongs to क्या होना चाहिए, जेड होना चाहिए, ठीक है। तो इतनी प्रॉपर्टी होने के बाद और ये साथ साथ एक भी हो जाए कि one dot X equal to X for all one belongs to real number and X belongs to vector. तो इतनी प्रॉपर्टी अगर सेटिस्फाई हो रही है तो हम लोग कह सकते हैं ये पक्की बात है मेरा, ए, क्या होगा आपका, अगर ये इतनी प्रॉपर्टी सेटिस्फाई करता है तो हम कह सकते हैं, डेफिनेटली कह सकते हैं कि आपका vector space होगा। तो जेड मेरा एक कॉम्प्लेक्स नंबर है, तो आप जानते हैं दो कॉम्प्लेक्स नंबर का सम एक पक्का कॉम्प्लेक्स नंबर होता है, ठीक है। एंड फिर अगर हम बात करेंगे तो एसोसिएटिव प्रॉपर्टी, तो जेड हमारा कॉम्प्लेक्स नंबर ऐसा है जो वेक्टर एडिशन, यानी कि वेक्टर एडिशन का मतलब हुआ क्लोजर प्रॉपर्टी होल्ड करता है, एसोसिएटिव प्रॉपर्टी होल्ड करता है एंड कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी होल्ड करता है, इतना डेफिनेटली होल्ड करता है। और इसका देखा जाए एडिशन के थ्रू पर तो ये मेरा इन्वर्स भी होल्ड करेगा और एग्जिस्टेंस ऑफ आइडेंटिटी भी होल्ड करता है, ठीक है। तो अबेलियन तो ये पक्का हो जाएगा, ठीक है, आप कर लेना आराम से।
और बिकॉज़ ये मैं नेट के अकॉर्डिंग वीडियो बना रहा हूँ तो इसलिए थोड़ा सा डीपली मतलब वैसे बताऊंगा, जनरली मैं इसका प्रूफ नहीं बताऊंगा, ठीक है। तो आप समझ लें कि कैसे मैं प्रूफ करना है। आप क्या कर सकते हैं कि कोई भी स्केलर नंबर मल्टीप्लाई करें वेक्टर के साथ, कोई भी एक कॉम्प्लेक्स नंबर में रियल नंबर से मल्टीप्लाई करते हैं तो वो एक कॉम्प्लेक्स नंबर ही होता है। आप करके देख लें, किसी भी एक कॉम्प्लेक्स नंबर में हमने मान लो एक्स उठा लिया कि एक्स प्लस आयोटा वाई मान लो उठा लिया, उसको किसी भी स्केलर से मल्टीप्लाई कर देते हैं, किसी भी स्केलर से मल्टीप्लाई करते हैं तो ये हो जाता है कि स्केलर क्या है, मतलब रियल नंबर से, तो ये तो ऑलरेडी रियल नंबर है, तो के एक्स हो जाएगा प्लस आयोटा के वाई हो जाएगा। तो आप ध्यान से देखेंगे तो ये भी एक रियल नंबर हुआ और ये भी एक, क्योंकि दो रियल नंबर का इंटू क्या होता है, मल्टी प्रोडक्ट क्या होता है, वो एक रियल नंबर ही होता है, तो एक कॉम्प्लेक्स नंबर नहीं होगा, ऑफकोर्स होगा यार, ये भी एक कॉम्प्लेक्स नंबर होगा, तो इसमें आप बिलोंग कर दें, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो मेरे पास देखो इसका मल्टीप्लिकेशन भी होल्ड कर जाता है। और ये हमारे इन प्रॉपर्टीज़ को देखो, इन प्रॉपर्टीज़ को मैं तीन कैटेगरी में डिवाइड करता हूँ, तीन प्रॉपर्टीज़ में डिवाइड कर देता हूँ। वो प्रॉपर्टीज़ क्या है, vector addition, scalar multiplication and zero vector, ठीक है। अगर इतना मोस्टली आप चेक कर लेते हैं ना तो आप ये पता कर पाएंगे कि वेक्टर हमारा पॉसिबल होगा या वेक्टर हमारा पॉसिबल नहीं होगा, ठीक है। तो सिंपल आप इसे तरह से चेक करें, जैसे अभी मैं कोई भी यहाँ पे क्वेश्चन लूँगा, आप मैं इन्हीं से चेक कर दूंगा, ठीक है, कि मेरा ये यहाँ पर ये वेक्टर हमारा पॉसिबल होगा या वेक्टर इसका पॉसिबल नहीं होगा, ठीक है। इतने में ही हम लोग क्लियर कर लेंगे, कोई दिक्कत नहीं है। चलो इनको हम लोग करते हैं, चलो एक दो क्वेश्चन और सॉल्व करते हैं। जैसे कि अब इसको देख के बताना कि हमारा ये वेक्टर होगा कि नहीं होगा, जैसे क्यू और ओवर द फील्ड आर, ये मेरा होगा कि नहीं होगा, ये vector space होगा कि नहीं होगा, ठीक है। तो ये पता करना है। फर्स्ट क्वेश्चन। सेकंड क्वेश्चन जैसे मैंने लिया, मान लो C over the field R ले लिया, R over the field C ले लिया, आपको चेक करना है इनमें से कौन सा vector space हमारा बनेगा, ठीक है। और मैंने यहाँ पर Q root two over the field Q ले लिया और यहाँ पे Q over the field Q root two ले लिया मैंने, ठीक है। और ऐसे ही कुछ मतलब दो चार दस एग्जाम्पल मैं आपके सामने बना रहा हूँ, ठीक है। R over the field R ले लिया मैंने, C over the field C ले लिया मैंने, ये सी मेरा ओवर द फील्ड सी, ठीक है, ऐसे। और दो चार दस एग्जाम्पल और अपने अकॉर्डिंग सेट कर लेना, जैसे कि यहाँ पर मैंने ले लिया आपका क्यू और ओवर द फील्ड, यहाँ पर फील्ड कैसा ले लिया जाए आपके सामने, इस बार इस बार आपका फील्ड ले लिया जाए कॉम्प्लेक्स नंबर, ठीक है, ये ले लिया जाए। तो ये हमारे पास कुछ एग्जांपल है, इन्हीं के अकॉर्डिंग मैं पता करके देखता हूँ कि यहाँ पर कितने हमारे पास vector space होगा। ये vector space होगा, vector space होगा, मैं बोलूँगा नहीं होगा। रीजन, रीजन ये है, सिंपल सा रीजन है, आप थिंक करें वही तीन प्रॉपर्टी थिंक करें जो भी मैंने आपको बताई, ठीक है। तो आप ये देखो क्या स्केलर मल्टीप्लिकेशन फॉलो करता है। स्केलर मल्टीप्लिकेशन में क्या होता है कि मैं कोई स्केलर उठाता हूँ, ठीक है। स्केलर मैंने मान लो कि अब मुझे इसको भाई मैंने कैसे सोचा कि नहीं होगा, तो कोई भी वेक्टर हमने उठा लिया, मान लिया वेक्टर हमने उठा लिया वन बाई टू, कोई भी एक रेशनल नंबर उठा लिया। अब उसको किसी एक रियल नंबर से मल्टीप्लाई करता हूँ तो मैं रियल नंबर रूट टू मेरा एक रियल नंबर ही है, ठीक है। मैं इसके साथ अगर मल्टीप्लाई कर देता हूँ तो यहाँ पे आता है वन अपान रूट टू। आप देखते हैं ये मेरा क्या होता है, ये मेरा डज not belongs to क्यों, ये मेरा एक रेशनल नंबर नहीं होता है, इसलिए मैं क्या कह सकता हूँ कि ये इसका मल्टीप्लिकेशन प्रॉपर्टी फॉलो नहीं करता है, इसलिए मेरा क्या होगा, ये मेरा vector space नहीं होगा, ठीक है। अब यहाँ पे इसके बात कर लेते हैं vector space होगा तो कॉम्प्लेक्स को रियल से उठाते हैं तो हाँ बिल्कुल होगा, लेकिन यह vector space हो सकता है, यस ये vector space होगा, क्योंकि इसमें वेक्टर एडिशन भी फॉलो हो रहा है, इसके लिए मल्टीप्लिकेशन भी फॉलो हो रहा है। किसी भी रियल नंबर में अगर कॉम्प्लेक्स से मल्टीप्लाई करते हैं तो वो कॉम्प्लेक्स नंबर ही रहता है, ठीक है। और ये जीरो वेक्टर भी फॉलो कर रहा है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, ये मेरा होगा, ठीक है। अब यहाँ पे ये देखता हूँ मैं, ये तो होगा, लेकिन अगर मैं बात करूँ सी नॉट और the field are, ये हो सकता है, तो ये नहीं हो सकता। ये क्यों नहीं होगा, यहाँ पे लगा है कि non zero complex number, C naught का मतलब हुआ नॉन जीरो कॉम्प्लेक्स नंबर, और नॉन जीरो कॉम्प्लेक्स नंबर का मतलब ये हुआ कि vector addition zero vector scalar, zero vector हमारा फॉलो नहीं करेगा, बाकी सब कुछ फॉलो होगा, ऐसा नहीं है। लेकिन ये जीरो वेक्टर फॉलो ना होने के चक्कर में, जीरो वेक्टर फॉलो ना होने का मतलब ये हुआ कि जब हम लोग एडिशन दिखाएंगे ना, यानी कि एडिशन पर हम लोग जब अबेलियन दिखाते हैं तो उसमें जो बात आती है, कौन सी बात आती है, एक बात आती है कि यहाँ पर हमें इन्वर्स बात करनी होती है, ठीक है, इन्वर्स एग्जिस्ट कराना होता है, एडिटिव इन्वर्स। तो जब ये नॉन जीरो है तो एडिटिव इन्वर्स कहाँ हो सकता है भाई, जीरो वेक्टर क्यों प्रॉपर्टी बनाई गई, इसलिए बनाई गई कि यहाँ पे अगर ये मेरे पास वेक्टर यहाँ पे इन्वर्स दिखाएंगे एडिशन के लिए, तो जैसे मान लो हमने लिया टू प्लस थ्री आई, तो इसका जो हमारे पास बनेगा इन्वर्स वो क्या बनेगा मेरे पास, एडिशन इन्वर्स एडिटिव इन्वर्स क्या बनेगा, minus two minus three I बनेगा, ठीक है। तो वो तभी बनेगा जब यहाँ पे जीरो वेक्टर आए जो आएगा, भाई सिंपल है, जब जीरो मेरा बिलोंग ही नहीं करेगा, आइडेंटिटी एग्जिस्ट नहीं होगा, आइडेंटिटी एग्जिस्ट नहीं होगा तो इन्वर्स कहाँ से बन सकता है इसका, ठीक है। तो इसीलिए मैं बात कर रहा हूँ कि यहाँ पे आइडेंटिटी एग्जिस्ट नहीं हो रहा है, इसलिए मैं क्या कहूँगा कि ना तो आइडेंटिटी एग्जिस्ट होगा तो इन्वर्स एग्जिस्ट बिल्कुल ही नहीं होगा, और जब इन्वर्स एग्जिस्ट नहीं होगा तो ये मेरा फिर जीरो क्या बोलते हैं, ये मेरा vector space नहीं होगा, ठीक है। तो बस आप सिंपली इसको ऐसा बोलेंगे, यहाँ पे कोई ज़्यादा विवाद नहीं करना है कि आप इसके साथ जंग लड़ेंगे, ठीक है। तो सिंपल तरीके से आपको इसमें सोचना है, तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। I think आपको समझ में आ रहा है कि मैंने क्या बताया। तो जब भी आपको चेक करने वाली बात नहीं आएगी तो आप मात्र दो प्रॉपर्टी को दिमाग में लेकर चेक करेंगे। पहली प्रॉपर्टी क्या दिमाग में लेंगे कि हमारा पे वेक्टर एडिशन है या नहीं, दूसरी प्रॉपर्टी इसके लिए मल्टीप्लिकेशन है या नहीं, और तीसरी प्रॉपर्टी लेकर चलेंगे हमारे पास कि ये मेरा जीरो वेक्टर है या नहीं, ठीक है। अगर इतना हो रहा है तो फिर देखा जाए कि मोस्टली हो ही जाते हैं, ठीक है, इसी में कवर हो जाते हैं, मतलब सारी प्रॉपर्टी को मैंने इसी में कन्वर्ट कर दिया। क्लियर हुआ कि नहीं हुआ? तो अब लेकर चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन में। तो ये मेरा होगा, लेकिन मैंने क्या बताया, ये मेरा नहीं होगा, ये भी आप दिमाग में रखना, रीजन रीजन मैंने आपको समझा दिया। अब रियल नंबर को कॉम्प्लेक्स नंबर के फील्ड में देखते हैं क्या होगा। तो ये हमारा हो सकता है नहीं हो सकता है, तो मैं कहूँगा कि नहीं होगा। रीजन रीजन सिंपल है यार, किसी भी रियल नंबर वेक्टर में कॉम्प्लेक्स स्केलर से मल्टीप्लाई कराते हैं, ठीक है, तो जो नंबर बन रहा है वो जरूरी नहीं पूरा रियल नंबर ही, वो रियल नंबर भी हो सकता है, वो कॉम्प्लेक्स नंबर भी हो सकता है। एग्जाम्पल, एग्जाम्पल मैं आपके सामने रख रहा हूँ, स्केलर मल्टीप्लिकेशन फॉलो नहीं करेगा, ठीक है। एग्जाम्पल, एग्जाम्पल मैं आपके सामने रख रहा हूँ कि मान लीजिए कोई रियल नंबर हमने लिया, मान लो रूट टू लिया और हमने कोई भी स्केलर मान लो आई से मल्टीप्लाई करा दिया, ठीक है। ये मेरा क्या है, ये मेरा एक स्केलर है जो कि कॉम्प्लेक्स का मेंबर है, और ये मेरा क्या है, वेक्टर है जो कि किसका मेंबर है, रियल नंबर का मेंबर है, ठीक है। लेकिन आपने देखा कि मैं अगर इन दोनों का मल्टीप्लाई कराता हूँ, इन दोनों में मल्टीप्लाई कराता हूँ तो यहाँ पे आया रूट टू आई, और रूट टू आई क्या होगा, एक कॉम्प्लेक्स नंबर होगा, इसलिए रियल नंबर में डिफाइन नहीं हो पा रहा है, ये रियल नंबर नहीं है, इसलिए मेरा क्या होगा, ये vector space नहीं होगा। अगर इसकी बात करेंगे तो ये vector space होगा, हाँ बिल्कुल vector space होगा। क्यों? क्योंकि इस ये वेक्टर है और ये मेरा स्केलर है, तो इसके जब मैं मेंबर की बात करूँगा तो यहाँ पे क्या होगा, ये मेरा बिलोंग करेगा, मतलब भाई ये सिंपल है, ठीक है। इसमें हम कोई ले लेते हैं, मान लीजिए हमने लिया रूट टू अपॉन थ्री, ये इसका मेंबर हुआ, और इसमें वन बाई टू से मल्टीप्लाई करा दोगे आप, ठीक है, तो वन बाई टू से मल्टीप्लाई कराओगे तो जो आएगी value root three upon root two upon six आया, वो पक्का इसमें बिलोंग करेगा यार, सिंपल। भाई रूट टू किसके साथ, रेशनल नंबर किसके साथ, रूट टू के साथ है। लेकिन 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 ये तो होगा, यस ये हो सकता है vector space, लेकिन ये नहीं होगा। अच्छा रीजन क्यों नहीं होगा vector space? ये इसलिए vector space नहीं होगा क्योंकि जब आप यहाँ पे रेशनल नंबर उठाएंगे, यानी कि यहाँ से जब स्केलर आप उठाएंगे तो यहाँ से स्केलर में रूट टू लगा हुआ है, ठीक है, यानी रूट टू भी साथ में अगर आप लेते हैं और किसी भी रेशनल नंबर के साथ और उसको रेशनल नंबर के साथ मल्टीप्लाई कराते हैं तो वो एक रेशनल नंबर देता है, वो रेशनल नंबर नहीं देगा, इसलिए मैं बात करूंगा ये मेरा क्या होगा, vector space नहीं होगा। ये vector space होगा, बिल्कुल होगा, किसी रियल नंबर को रियल नंबर से मल्टीप्लाई कराओगे, एडिशन करोगे तो ये सब कुछ फॉलो करेगा, ठीक है। जीरो वेक्टर भी होगा क्योंकि ये नॉन जीरो रियल नंबर तो बोला नहीं मैंने, रियल नंबर बोला ओनली, ठीक है, ये भी होगा एंड ये, ये नहीं होगा। रीजन, रीजन साफ है, आप समझदार हो, अब जैसे अभी तक रीजन बताया वैसे सभी में रीजन होंगे, ठीक है। तो I think ये जनरल जो मैंने आपको डेफिनेशन बताई है ये भी आपको समझ में आई होंगी और I hope आपको क्लियर हो गया, ठीक है। अब सपोज, ठीक है, you and we belong कर रहा है, कोई vector space होगा, कोई vector space V होगा, उसमें बिलोंग कर रहा है, ठीक है। और मुझे ये vector space मतलब गिवन, गिवन है, ऐसा नहीं कि तुम्हें इसमें प्रूव करना है vector space तुम्हें गिवन है, then simplify करना है तुम्हें, then simplify, then simplify, simplify of following expression, ठीक है। तो ये मुझे कैसे करना पड़ेगा मैं उसके बारे में देखूंगा, तो इसके बारे में देख लेते हैं, थोड़ा सा इसको चेंज करते हैं तो देखते हैं क्या होगा। पहला क्वेश्चन मेरे पास क्या है, पहला क्वेश्चन ये बोल रहा है कि ए इक्वल टू, यहाँ पे सॉरी ई वन ले लो, ठीक है, तो ई वन इक्वल टू, रुक जाओ भाई, तो यहाँ से आपका क्या बनता है, ये है कि ई वन इक्वल टू मेरे पास है, पहला हमारे पास सॉल्व करना है कि three into two u minus four v, four v ये मेरे पास है, और प्लस फाइव यहाँ पे है यू और प्लस सेवन वी, ये मेरे पास second E two, E three, E three मेरे पास क्या होगा कि टू you we, ठीक है, और plus three, three two V और plus four V, two u plus four v ले लो, two u plus four v ये होगा, एंड ई फोर ई, ये ई टू ले लो, ये ई थ्री ले लो, ठीक है। ई थ्री मेरे पास क्या होगा, ई थ्री मेरे पास होगा three u, three u minus six, यहाँ पे हो जाएगा three u and minus five v, ठीक है, और plus seven u, seven u and E four मेरे पास जो क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन है, अभी इनका सोल्यूशन मैं करूँगा साथ में, ठीक है, मिलके करेंगे। पहले क्वेश्चन मैं लिख दूँ, ये चौथा क्वेश्चन मेरे पास है कि E four equal to five u minus three upon v और प्लस फाइव यू. अब मुझे क्या करना है, इनको सिंप्लीफाई करना, सिंपल सिंप्लीफाई करना है, ठीक है। तो पहला क्वेश्चन मैं सॉल्व कर रहा हूँ आपका। तो यहाँ पे कैसे करना है, बहुत सिंपल तरीके से इन क्वेश्चन को हैंडल करना है, ठीक है। अब थोड़ा सा, तो जैसे कि मैंने पहला क्वेश्चन है E one, E one equal to क्या बोल रहा है कि थ्री, थ्री से मल्टीप्लाई कर लो भाई, तो थ्री टू जा सिक्स यू हो जाता है, माइनस थ्री फोर जा ट्वेल्व वी हो जाता है और प्लस फाइव यू हो जाता है एंड प्लस सेवन वी हो जाता है। तो यहाँ पे बिकॉज ये मेरा क्या था, ये कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी भी होल्ड कर रहा था, ठीक है, और एग्जिस्टेंस ऑफ ऑर्डिनरी एग्जिस्टेंस ऑफ इनवर्स पक्का होल्ड कर चुका था, क्योंकि ये मेरा vector space है, तो पक्की बात है कि यहाँ पे दो वेक्टर का सम हो सकता है और हमारे पास सब्ट्रैक्शन भी हो सकता है, कोई दिक्कत नहीं है। तो मैं इनका करूँगा यहाँ पर, तो सिक्स फाइव कितने हो जाएंगे, अलेवन यू हो जाएगा एंड यहाँ पे हो जाएगा सेवन और ट्वेल्व, यानी कि कितने हो जाएंगे माइनस के फाइव वी हो जाएगा। तो ये तो मेरा एक्सप्रेशन सॉल्व हो गया, ठीक है। तो फर्स्ट क्वेश्चन सोल्यूशन हो गया ये। सेकंड का सोल्यूशन मेरे पास क्या होगा, समझना है ध्यान से, E two equal to two u v plus three two u and plus four v. Actually में यहाँ पे क्या होता है कि ये यू वी, यानी यहाँ पर हमारे पास दो वेक्टर का मल्टीप्लिकेशन डिफाइन नहीं होता है। जब भी आपने प्रॉपर्टीज़ देखी होंगी, जितनी भी प्रॉपर्टीज़ मैंने बताई हैं, क्या उसमें दो वेक्टर का मल्टीप्लिकेशन डिफाइन है? नहीं है। अगर मुझे यहाँ पर दो वेक्टर का मल्टीप्लिकेशन डिफाइन नहीं है, ठीक है, तो मैं यहाँ पर ये कह नहीं सकता हूँ कि ये आपका मतलब कि एक्सप्रेशन सॉल्व भी होगा। तो हम बोलेंगे इट इज़ नॉट पॉसिबल, ये नॉट पॉसिबल है हमारे लिए, नॉट पॉसिबल है रीजन समझ में आया कि नहीं आया? क्यों रीजन समझ में आया? क्योंकि हमारे पास you we define नहीं है, ठीक है, वहाँ पर you we मेरा डिफाइन नहीं है, इसलिए मेरा क्या होगा, नॉट पॉसिबल होगा। आई थिंक आपको ये बात समझ में आई, ठीक है। तो is a not defined vector space में डिफाइन नहीं है मेरे पास, इसलिए मैं इसको नहीं कुछ कह सकता हूँ। लेकिन मैं ई थ्री बिल्कुल डिस्कस करूँगा, ई थ्री और ई थ्री मेरे पास है कि थ्री यू, ये पक्का हो जाएगा थ्री you and six से मल्टीप्लाई करो तो सिक्स थ्री जाए एटीन यू हो जाएगा एंड माइनस माइनस प्लस हो जाएगा और यहाँ पे हो जाएगा सिक्स फाइव जो थर्टी और यहाँ पे वी आ गया आपका और ये प्लस सेवन यहाँ पे आपका क्या हो जाएगा, वी हो जाएगा, ठीक है, सेवन we यहाँ पर। और इनको अगर कैलकुलेट कर लोगे तो यहाँ पे यू यू और ये वी वी आराम से मतलब कैलकुलेट करके जो भी वैल्यू है राइट कर लेना, ठीक है। तो ये मेरा होगा, मतलब पॉसिबल है, सिंप्लीफाई आराम से हो जाएगा। लेकिन अगर मैं फोर्थ नंबर की बात करूँ तो फोर्थ नंबर में ध्यान से अगर आप इस क्वेश्चन को ध्यान से देखें तो ये तो कोई दिक्कत नहीं, लेकिन यहाँ पे देखो ये, ठीक है, तो ये इनवर्स यानी मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स डिफाइन नहीं होता है, मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स डिफाइन नहीं होता है क्योंकि आपने देखा होगा स्केलर हम लोग क्या करते हैं, खाली स्केलर मल्टीप्लिकेशन में बस यही देखते हैं कि उसका प्रोडक्ट मतलब ये देखते हैं कि किसी भी, यानी कि यहाँ पे हम लोग स्केलर मल्टीप्लिकेशन देखते हैं कि किसी भी स्केलर के साथ अगर मल्टीप्लाई कर दिया जाए तो वो डिफाइन हो जाए, ठीक है। मतलब केवल केवल स्केलर ये देखते हैं कि स्केलर के साथ अगर मल्टीप्लाई किया जाता है किसी वेक्टर का तो वो भी एक वेक्टर का मेंबर होता है, बस इतना देखते हैं, बाकी कोई भी प्रॉपर्टी नहीं देखते हैं हम लोग मल्टीप्लिकेशन के साथ कि दो वेक्टर का मल्टीप्लाई क्या होगा, वेक्टर होना चाहिए नहीं होना चाहिए, ऐसा कुछ नहीं देखते हम लोग कि किन्हीं दो वेक्टर का मल्टीप्लाई करें तो एक वेक्टर होना चाहिए, ठीक है, या फिर किन्हीं मतलब मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स एग्जिस्ट होना चाहिए, ऐसा कुछ नहीं देखते हम लोग यहाँ पर, ना मल्टीप्लिकेटिव आइडेंटिटी देखते हैं, मतलब ऐसा कुछ देखते ही नहीं, मल्टीप्लिकेशन के लिए कुछ देखते नहीं हम लोग, है ना। तो यहाँ पर इसीलिए ना तो मैं इसका प्रोडक्ट यानी कि डिफाइन यानी you into we भी डिफाइन नहीं कर सकता हूँ vector space में, और ना तो इसका इन्वर्स में डिफाइन कर सकता हूँ इसमें, ठीक है। आई थिंक आपको ये बात समझ में आ चुकी है। तो इससे रिलेटेड अगर मैं एक और क्वेश्चन लूँ तो आप बता सकते हैं, जवाब दे सकते हैं। I hope आपको ये क्लियर हो चुका होगा, ठीक है। लेकिन फिर भी मैं इसके रिलेटेड एक क्वेश्चन और लेता हूँ और आपको इसमें फिर से जवाब देना पड़ेगा कि ये हमारा डिफाइन होगा कि नहीं होगा। रीजन भी बताना पड़ेगा, कोई दिक्कत नहीं है, आप बता सकते हैं, I hope कि आप बता सकते हैं, ठीक है। फर्स्ट इसमें फिर क्वेश्चन हम उसी टाइप से ले रहे हैं। पहला क्वेश्चन सेम, फिर ई वन इक्वल टू मेरे पास होगा कुछ ना कुछ, ठीक है, फोर। इस बार आप बताना है कि इस बार ये डिफाइन होगा या नहीं होगा, five u and minus minus और यहाँ पे मेरे पास है सिक्स we, ठीक है, और प्लस यहाँ है मेरे पास two three u and plus v, ये मेरे पास है ई टू। ई टू मेरे पास क्या है, ई टू मेरे पास है सिक्स और यहाँ मेरे पास है three u and plus two v plus five u minus seven v, ठीक है। एंड ई थ्री मेरे पास क्या है, ई थ्री मेरे पास है five two u minus two u minus three v and plus four seven u plus eight. And last मेरे पास क्वेश्चन है ई फोर is equal to ये मेरे पास है थ्री, ये हो जाएगा फाइव यू और प्लस टू अपान वी, ये मेरे पास। तो ये चार क्वेश्चन है, मुझे करने की जरूरत नहीं है, बस आप ये बताएं कि कौन डिफाइन हो सकता है कौन डिफाइन हो सकता। तो अगर इसको चेक करोगे तो फोर से मल्टीप्लाई करोगे तो कोई दिक्कत नहीं, फोर फाइव जा ट्वेंटी यहाँ पे हो जाएगा मेरे पास, ट्वेंटी वी हो जाएगा और माइनस यहाँ पे हो जाएगा सिक्स फोर जा, यहाँ पे सिक्स फोर जा ट्वेंटी फोर, रुक जाओ मैं थोड़ा सा चेंज कर लूँ, ठीक है। तो यहाँ से क्या हो जाएगा ट्वेंटी फोर हो जाएगा, ट्वेंटी फोर वी हो जाएगा, ठीक है। एंड प्लस ये हो जाएगा थ्री टू जा सिक्स यू हो जाएगा और माइनस यहाँ पे सॉरी प्लस यहाँ पे हो जाएगा टू वी. इसको नॉर्मल कैलकुलेट कर लोगे तो ये मेरा पॉसिबल है। चलो इसको देखते हैं ये पॉसिबल है या नहीं। तो देखो सिक्स टू जा सिक्स थ्री जा एटीन you and plus, ठीक है, एंड सिक्स टू जा ट्वेल्व we and plus ये हो जाएगा मेरा five u and minus seven v, ये भी मेरा पॉसिबल है, आप देख सकते हैं, ठीक है। अब कोई दिक्कत नहीं आता कि यहाँ से देखें ये तो फाइव टू जा टेन you minus यहाँ पे फाइव और यहाँ पे फाइव से जा फिफ्टीन we and यहाँ पे देखो seven twenty eight u and five eight four जा थर्टी टू। आप देखेंगे कि वेक्टर का एडिशन तो मल्टीप्लिकेशन, वेक्टर का एडिशन इसके साथ मल्टीप्लिकेशन तो था, वेक्टर एडिशन भी था, ठीक है, और वेक्टर का इसके साथ मल्टीप्लिकेशन भी था, लेकिन वेक्टर का एडिशन स्केलर के साथ नहीं था, ठीक है। वेक्टर का एडिशन एक वो स्केलर के साथ ऐसे नहीं था, मतलब आपने देखा होगा कि अगर मेरे पास था भी तो डिस्ट्रीब्यूशन प्रॉपर्टी ऐसे थे कि अगर मैं ए लेता हूँ स्केलर तो यहाँ पे वेक्टर थे x plus y, x plus y, ठीक है, ये था ए प्रॉपर्टी, ये मेरा बना था a x plus a y बना था, ठीक है। एक बना था मेरे पास कि अगर ए प्लस बी लेता हूँ मैं, ठीक है, आप सोच रहे हैं अगर इनसे, तो मैं आपको बताता हूँ, तो ये ऐसे होते थे प्रॉपर्टी, मतलब एक स्केलर और प्लस एक वेक्टर मैंने डिफाइन किया था क्या ना, हम लोगों ने कोई एक स्केलर के वेक्टर के साथ डिफाइन नहीं किया था ऐसे, जैसे कि मैंने अभी यहाँ पे दिया, ऐसे डिफाइन नहीं हुआ था। जब ऐसे डिफाइन नहीं हुआ है तो हम लोग इसके बारे में कुछ कह नहीं सकते हैं कि ये क्या होगा, तो ये डिफाइन नहीं हुआ है ना, तो ये डिफाइन नहीं हुआ तो भैया तो क्या होगा, हम इसको ऐसे बोलेंगे कि मेरा ये डिफाइन तो हुआ नहीं है, ठीक है, तो ये मेरा डिफाइन नहीं है भाई। तो आप सिंपली इसको आप ऐसा बोल सकते हैं कि ये मेरा डिफाइन नहीं है, इसलिए मेरा क्या होगा, नॉट, मतलब not possible, इसका हम एक्सप्रेशन कर पाएँ ऐसा कोई पॉसिबल नहीं है। तो ये हो रहा है, ई वन हो रहा है, ई टू हो रहा है, लेकिन ई थ्री क्या हो रहा है, not possible हो रहा है। ई फोर देखो, ये भी मेरा not possible reason क्योंकि वन बाई we है, ये भी डिफाइन नहीं है, तो ये भी not possible है। तो I think आपको ये बात समझ में आ चुकी है और ये भी आप कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है, I swear कि आप कर लेंगे, ठीक है। चलो इस बात को क्लियर हो चुका है।
अब हम लोग नेक्स्ट यहाँ पे क्वेश्चन लेने वाले हैं और ये भी बहुत इजी क्वेश्चन है, एक बार आप ध्यान से समझेंगे तो कर सकते हैं, I hope, ठीक है। और बहुत सिंपल क्वेश्चन मैं आपके सामने रख रहा हूँ, जैसे कि कुछ vector space होंगे और ये कोई फील्ड में डिफाइन होंगे, ठीक है। यहाँ पे मेरे पास कुछ vector space हैं, मान लीजिए लेट कर लीजिए, लेट कर लिया, चलो एक बार चेंज कर लेते हैं। मैंने लेट कर लिया कि वी vector space है मेरे पास, let V be vector space, vector space over the field, over the field K. V मेरा कोई vector space है ओवर द फील्ड के। तो अगर ऐसा है तो फिर मेरे पास बोल रहा है ये पहली प्रॉपर्टी, इनको प्रूव भी करना पड़ेगा, ठीक है। के इंटू जीरो करेंगे तो क्या है, जीरो आ जाए। सेकेंड प्रॉपर्टी, सेकेंड प्रॉपर्टी अगर जीरो इंटू यू करूँ तो क्या आ जाए, जीरो आ जाए। And third property, third property बोल रहा है कि अगर के इंटू यू करूँ तो क्या आ जाए मेरे पास, जीरो आ जाए, ठीक है। एंड then अगर जीरो आ जाए नहीं, देन अगर ऐसा हो तो मेरे पास ये होना चाहिए कि ये तो के इक्वल टू जीरो हो या फिर यू इक्वल टू जीरो हो। वेरी इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी, इसको बहुत ज़्यादा यूज़ करेंगे हम लोग अपने आगे, ठीक है, लेक्चर में। और नेक्स्ट फोर्थ प्रॉपर्टी मेरे पास ये होती है कि अगर मेरे पास मान लीजिए माइनस के इंटू यू होता है तो मैं इसको कह सकता हूँ कि मेरे पास के इंटू माइनस यू होगा, और इसको मैं कह सकता हूँ कि मेरे पास माइनस के इंटू यू होगा, ठीक है। तो ये चार प्रॉपर्टी चलो हम प्रूव करते हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट एग्जाम्पन्स हैं मेरे लिए। तो फर्स्ट एग्जाम क्या होगा मेरे पास, फर्स्ट एग्जाम मेरे पास हो जाएगा, हम लोग फर्स्ट को प्रूव करते हैं, ठीक है। तो इसको हम लोग देखेंगे, हम लोग जानते हैं कि मेरे पास मान लो कोई जीरो वेक्टर तो होगा ही होगा, तो हम कोई जीरो वेक्टर उठा लेते हैं, कोई जीरो वेक्टर, ठीक है। और आप जानते हैं कि ये एडिशन प्रॉपर्टी फॉलो करता है, ठीक है। वी है जीरो वेक्टर अगर मेरे पास है तो वो एडिशन प्रॉपर्टी पक्का फॉलो कर रहा होगा, तो मतलब ये जीरो और प्लस अगर हम जीरो करेंगे तो पक्की बात ये क्या होगा, मेरा जीरो होगा, डेफिनेटली जीरो होगा, ठीक है। और अगर ऐसा होता है, मतलब कि थोड़ा सा सेंस लगाना, अगर ये ऐसा होता है तो मैं इसको क्या लिख सकता हूँ, जीरो वेक्टर आया, अगर उसको स्केलर मल्टीप्लिकेशन मुझे दिखाना है, ठीक है, तो हम लोग क्या कह सकते हैं यहाँ पर, पहली चीज़ कि अगर स्केलर मल्टीप्लिकेशन दिखाना तो इसको स्केलर के साथ मल्टीप्लाई कर दो, जीरो इंटू कर दो, तो ये मेरे पास हो जाएगा के जीरो प्लस जीरो और यहाँ से हो जाएगा मेरे पास के, और डिस्ट्रीब्यूशन ला के अकॉर्डिंग मैं इसको ब्रेक कर रहा हूँ तो ये हो जाएगा के जीरो और प्लस यहाँ पे हो जाएगा के जीरो, और ये क्या आ जाएगा मेरे पास, और ये मेरे पास हो जाएगा जीरो प्लस जीरो और ये मेरे पास हो जाएगा क्या, जीरो, ठीक है। तो आई थिंक आपको बात समझ में आ गया, कोई दिक्कत नहीं है। आप इसको ऐसे डिफाइन कर सकते हैं या फिर मेरे पास ऐसे डिफाइन हो जाएगा। मान लो बोथ साइड हम माइनस के कर लें, माइनस के इसको ऐड कर लें, यहाँ से समझो, मैं इसको ऐसे भी तो कर सकता हूँ कि मैं क्या करूँ कि ऐसा हुआ, ठीक है, बोथ साइड में ऐसा कर सकता हूँ कि माइनस के ज़ीरो सब्ट्रैक्ट कर लो। तो मेरे पास क्या था, के ज़ीरो ऑलरेडी था, मैं इसमें क्या करूँ, के ज़ीरो सब्ट्रैक्ट कर दूँ, तो बोथ साइड के ज़ीरो अगर मैं सब्ट्रैक्ट करता हूँ तो कुछ ऐसा हो जाएगा इंटरफेस इसका, ठीक है, K zero and plus K zero and minus K zero, तो ये क्या हो जाएंगे, दोनों कैंसिल हो जाएंगे। तो यहाँ से देखोगे तो ये भी मेरा क्या हो जाएगा, ज़ीरो हो जाएगा, आप देख पा रहे हैं ये ज़ीरो हो जाएगा, तो मतलब यहाँ से आ गया के ज़ीरो इक्वल टू ज़ीरो। तो ऐसे भी प्रूफ हो जाता है, कोई दिक्कत नहीं है। तो आप ऐसे भी प्रूफ कर सकते हैं, मतलब आपकी इच्छा, जैसे मैंने बताया वैसे प्रूफ कर लेना, तो सिंपली ऐसे प्रूफ कर लें, ठीक है। तो मेरे पास ये हो चुके हैं। अब मैं सेकंड प्रूफ करना चाहता हूँ, ठीक है। तो फर्स्ट I think समझ में आ गया, कोई दिक्कत नहीं है किसी को, चलो ठीक है। अब हम लोग नेक्स्ट उठाते हैं सेकंड वाला। अब सेकंड प्रूफ देखें। सेकंड में आपको प्रूफ करना है कि मान लो जीरो मतलब कि वेक्टर है, कोई स्केलर मान लो, कोई जीरो मेरा स्केलर है और उसको वेक्टर के साथ मल्टीप्लाई करना है, ठीक है। तो ऐसा समझना है आपको। तो भाई स्केलर के साथ जीरो को मल्टीप्लाई किया तो जीरो हुआ, तो उसी प्रकार वेक्टर में अगर जीरो से मल्टीप्लाई करेंगे क्या होगा, जीरो होगा। तो बात तो सही है, लेकिन इसको प्रूव कैसे करोगे आप, इसको प्रूव कैसे करोगे? तो हम जानते हैं कि अगर दो स्केलर को अगर हम जोड़ेंगे, ऐड करेंगे तो भी एक स्केलर होगा, कोई दिक्कत तो है नहीं। जीरो प्लस जीरो बराबर जीरो होता है कंफर्म। ये मैं क्या मान रहा हूँ, स्केलर मान रहा हूँ। इसको मैं क्या माना, मैंने स्केलर मान लिया, सॉरी स्केलर माना मैंने। अब अगर स्केलर इसको माना मैंने तो क्या होता है कि स्केलर का मल्टीप्लाई कर दें वेक्टर के साथ। अगर स्केलर का मल्टीप्लाई करते हैं तो एक वेक्टर होता है कंफर्म, एक वेक्टर आता है, ये भी हमने बात सीखी थी अभी, ठीक है। तो मैं क्या कर रहा हूँ, स्केलर के साथ मल्टीप्लाई कर रहा हूँ, तो मतलब इसमें बोथ साइड मैंने क्या किया, इसमें मैंने बोथ साइड क्या कर दिया, जीरो से यानी यू से मल्टीप्लाई कर दिया, तो मेरे पास हो गया ऐसे zero plus zero into U, ऐसा था। मैं इसको ऐसा लिख सकता हूँ, नहीं लिख सकता हूँ, बिल्कुल लिख सकता हूँ भाई। अच्छा यहाँ से ऐसा लिख सकता हूँ, तो मैं इसको ऐसा भी तो कर सकता हूँ, जीरो you बराबर ये हो जाएगा zero into U, distribution law से जीरो इंटू you ऐसा लिख सकता हूँ। और बोथ साइड मैं क्या कर दूँ, जीरो इंटू you से क्या कर दूँ, सब्ट्रैक्ट कर दूँ, तो यहाँ से क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा zero equal to zero into U, ठीक है। या फिर ऐसा बोल सकते हो zero into U equal to zero, ये लो, ये भी प्रूफ हो गया आपका। कोई दिक्कत आ रही कि नहीं आ रही है, समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा? बहुत सिंपल प्रूविंग है, लेकिन ये प्रूविंग अगर समझोगे नहीं तो करने में फिर डिफिकल्ट लगते हैं, ठीक है। लेकिन अगर इनको थोड़ा सा ध्यान से समझ लो ना तो ये प्रूविंग बहुत ही क्या हो जाते हैं, ईजी हो जाते हैं, ठीक है। तो I think आपको ये समझ में आ चुकी हैं, तो आप कर सकते हो अपने आप से। अब हम लोग आगे बढ़ाते हैं इस मामले को। अब इसमें चलते हैं थर्ड नंबर प्रूविंग में। अब इसको समझिए कि कैसे होगा भाई। थर्ड नंबर प्रूविंग देखते हैं। थर्ड नंबर प्रूविंग बोल रहा है कि एक स्केलर का मल्टीप्लिकेशन और एक वेक्टर का मल्टीप्लिकेशन आपको जीरो दिख, जीरो अगर हो जाए तो मैं कहूँगा ये तो स्केलर मेरा जीरो रहा होगा, ये तो मेरा वेक्टर जीरो रहा होगा। अब इसका क्या मीनिंग होता है भाई, इसको समझिए। पहले तो हम मानते हैं लेट, हम मानते हैं मेरा के नॉन जीरो है, हम मानते हैं के मेरा क्या है, नॉन जीरो है। अगर के मेरा नॉन जीरो है तो के इंटू जीरो K into U equal to zero अगर ऐसा है, अगर के मेरा नॉन जीरो है तो पक्की बात है, अगर के मेरा क्या है नॉन जीरो तो पक्की बात है, इसका इन्वर्स एग्जिस्ट होता होगा के के इनवर्स, क्योंकि फील्ड है ना तो पक्की बात के के इनवर्स क्या होगा, एग्जिस्ट होता होगा और ये वन आता होगा, ठीक है। अगर ऐसा आता होगा तो सिंपल है कि मैं इसको क्या लिख सकता हूँ, तो मैं इसको ये कह सकता हूँ कि मेरे पास अगर ये गिवन है, ठीक है, तो मैं क्या कह सकता हूँ कि u equal to, because ये प्रॉपर्टी मेरे पास होती है वन इंटू यू, और इस प्रॉपर्टी के अकॉर्डिंग मैं इसको लिख सकता हूँ, इस प्रॉपर्टी के अकॉर्डिंग मैं क्या लिख सकता हूँ, के इंटू के इनवर्स तो होता ही है, तो वन की जगह पे तो मैं इसको लिख सकता हूँ के इंटू के इनवर्स, ठीक है, इंटू यू, ये हो सकता नहीं हो सकता, और यहाँ से आपका ये बन जाएगा क्या, ये बन जाएगा हमारे पास, ठीक है, ये हो जाएगा मेरे पास के इनवर्स इंटू के, अच्छा इसको ऐसे भी तो लिखा जा सकता है इंटू यू, ये भी हो सकता है मेरे पास, और ये हो जाता है डिस्ट्रीब्यूशन लॉ से, तो ये सॉरी यहाँ पे कम्यूटेटिव लॉ से मैंने ये आपको बताया था कि A B with X equal to A B X, ठीक है, तो उसी प्रॉपर्टी के अकॉर्डिंग तो मेरा क्या हो जाएगा, के यू हो जाएगा, क्लियर हो गया नहीं हो गया, के यू हो जाएगा। और आप जानते हैं के you equal to क्या मेरे पास जीरो है, तो ये मेरे पास आ जाएगा जीरो, ठीक है। तो ये पहली प्रॉपर्टी मेरे पास प्रूफ हुई। ये कब प्रूफ हुआ कि जब मेरे पास अगर के नॉन जीरो हो तो मतलब पक्की बात है यू मेरा क्या आएगा, जीरो आएगा, ये मैंने प्रूफ किया, ठीक है, यू मेरा क्या आएगा, जीरो आएगा। अब अगर, अब अगर मेरे पास सिमिलरली अगर मैं ऐसे नेक्स्ट वाला प्रूफ करूं तो वो भी प्रूफ हो जाएगा, कोई बड़ी बात नहीं है, ठीक है। क्या प्रूफ करता हूँ, पहले तो जैसे मैंने के को नॉन जीरो लिया, अगर उसी टाइप अगर यू को अगर नॉन जीरो लिया जाए तो इस तरह इसको भी प्रूफ किया जा सकता है, कोई बड़ी बात नहीं है, ठीक है। तो आप इसको भी कर लेना। आई होप आपको ये समझ में आया, ठीक है। कैसे मैंने किया, मैंने बहुत सिंपल है कि अगर के नॉन जीरो है तो ये फील्ड है, बिकॉज के मेरा क्या है, एक फील्ड का मेंबर है, तो पक्की बात है ये मेरा क्या होगा, ता होगा मल्टीप्लिकेशन इनवर्स फॉलो करता होगा। और तो ये अगर मल्टीप्लिकेशन इनवर्स फॉलो करता है मतलब एग्जिस्टेंस ऑफ इनवर्स, तो मैं इसको ऐसा लिख सकता हूँ। अगर इसको ऐसा लिखा तो ये मेरा गिवन में हुआ, ये मेरा क्या था, गिवन था, ठीक है, ये मेरा गिवन था, तो मैं इसका इस टाइप से देख सकता हूँ, यूनिटी एलिमेंट है बिकॉज है ना, U into equal to U equal to क्या होता है, वन इंटू यू यू होता है, तो ये हम लोग जानते हैं, इसके अकॉर्डिंग मैं इसको ऐसा लिख सकता हूँ और आराम से इसको आराम से फिर आप प्रूव कर सकते हैं, कोई बड़ी बात आपके सामने नहीं है ये, ठीक है। नेक्स्ट हमारे पास क्या है, चलो इसको समझते हैं हम लोग, ठीक है। नेक्स्ट हमारे पास फोर्थ प्रूफ है, थोड़ा इंपॉर्टेंट है, ध्यान देना। सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट तो आपका थर्ड है, मैं इसको कुछ ज़्यादा यूज़ करूँगा, लीनियरली डिपेंडेंट डिपेंडेंट वहाँ पे भी बहुत ज़्यादा यूज़ होगा ये, ठीक है। तो फोर्थ नंबर इसको थोड़ा ध्यान दें कि अगर मेरे पास, अ, u प्लस माइनस यू की बात किया जाए तो वो क्या आएगा, इक्वल टू जीरो आता है, कंफर्म है। एंड आल्सो इसी टाइप्स K plus minus K equal to बात करें तो क्या आता है मेरे पास, वो भी जीरो आता है। ये फील्ड से आता है और ये मेरा वेक्टर से आता है, ये वेक्टर के लिए फील्ड के लिए होता है, ठीक है। तो आप ये बात जानते हैं, तो मैं क्या लिख सकता हूँ, जीरो को इक्वल टू क्या लिख सकता हूँ मैं, के इंटू जीरो लिख सकता हूँ, ठीक है। अभी इसको यूज़ कर लो आप आराम से, कोई दिक्कत नहीं है, के इंटू जीरो लिख सकता हूँ। और ये मेरा क्या हो सकता है, इसको लिख सकता हूँ मैं के जीरो में जीरो के इक्वल टू यहाँ से यूज़ कर लो तो यहाँ से हो जाएगा यू और प्लस यहाँ से हो जाएगा माइनस यू, ठीक है, ये हो जाएगा आपके पास। इसको मैं क्या लिख सकता हूँ, इसको लिख सकता हूँ K U, K U and plus यहाँ से हो जाएगा के माइनस यू, ठीक है, ये हो जाएगा। एंड जैसे इसको किया मैंने वैसे आप इसको कर लेते हैं, तो जीरो इक्वल टू क्या लिख सकते हैं आप, जीरो इक्वल टू आप लिख सकते हैं जीरो इंटू यू लिख सकते हैं, और ये आपका हो जाएगा क्या, ये आपका हो जाएगा के प्लस माइनस के और इंटू यू हो जाएगा, और ये आपका क्या हो जाएगा, यहाँ से आपका आ जाएगा K U and plus minus K U, ठीक है, ये आपके सामने आ चुका है। तो यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं है, I hope यहाँ तक आपको क्लियर हो चुका है, ठीक है। थोड़ा सा यहाँ पे आपको करना है, थोड़ा समझदारी करना है। यहाँ पे आप ऐड करेंगे, क्या करेंगे, ऑन बोथ साइड यहाँ पे आप ऐड कर देते हैं के यू. अगर के you add करते हैं on both side minus K U, ठीक है, तो माइनस के you add करते हैं तो यहाँ पे हो जाएगा माइनस के यू, ठीक है, जीरो में ऐड होगा तो माइनस के यू आ गया, और इक्वल टू इधर ऐड होगा तो मेरा कैंसिल हो जाएगा, तो यानी ये आपके पास आ जाएगा, यहाँ पे आ जाएगा माइनस के यू, ये आ जाएगा आपके सामने, ठीक है। यहाँ तक कोई दिक्कत तो नहीं है, I think समझ में आ चुका है यहाँ से, ठीक है। तो नेक्स्ट जो लास्ट प्रॉपर्टी आपकी है, तो I think करना क्या था आपको, यही करना था पहले टर्म में, तो पहले टर्म में तो आपको यही करना था, ठीक है, इक्वल टू माइनस के यू, तो ये हो चुका है। इसी टाइप से नेक्स्ट प्रूफ कर लेंगे, I hope आपको ये समझ में आ रहा है, आगे कर लेना अपने आप से, ठीक है, ये हो जाएगा, ठीक है। तो यहीं से इसको फिनिश करते हैं हम लोग, नेक्स्ट आगे बढ़ा दें मामले को, चलो नेक्स्ट आगे बढ़ाते हैं। नेक्स्ट मेरे पास है कि अगर मैं आपके सामने रख दूं कभी ऐसा शो करना हो मेरे सामने कि K U minus V is equal to K U minus K V, ठीक है, फर्स्ट एंड सेकेंड मेरे पास प्रूव करना हो U plus U equal to two U, तो कैसे प्रूव करेंगे आप भाई, चलो देख लेते हैं। फर्स्ट का प्रूफ देखते हैं, आसान है फिर भी देखते हैं। के इसको लिख सकते हैं you plus minus we, ऐसा लिख सकते हैं। By distribution law, distribution law common से मैंने आपको बताया था कि ये स्केलर हो गया, ये एक्स प्लस वाई वाला, इसके अकॉर्डिंग आप इसको लिख सकते हैं ए एक्स और प्लस ए वाई, ये इस प्रॉपर्टी के अकॉर्डिंग, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा मेरे पास, तो ये मेरे पास हो जाएगा K U ठीक है, के यू और प्लस ये हो जाएगा मेरे पास के माइनस we. और अभी हमने एग्जीम्स आपको बताया, उस एग्जीम्स के अकॉर्डिंग मैं इसको लिख सकता हूँ के यू और यहाँ पे माइनस के वी लिख सकता हूँ। और यहाँ पे इन दोनों में कॉमन ले लेंगे हम लोग, फिर से कॉमन लेने की क्या ज़रूरत है, आपको ये प्रूफ ही करना है, ठीक है। तो यहाँ से आपका ये प्रूफ हो जाएगा, ये प्रूफ हो चुका है, ठीक है। तो क्या करना था, पहले मैंने क्या बताया, पहले समझना ध्यान से। फर्स्ट वाले प्रूफ में मैंने आपको बताया कि के स्केलर हो गया कोई और दो वेक्टर हमारे पास जब ऐसे होते थे तो मैं इसको आपको मैं, आपको मैंने बताया था कि के एक्स और प्लस के वाई हो जाता है ये। और फिर मैंने अभी आपको एग्जाम बताया था कि अगर माइनस के कहीं आता है, ठीक है, यू के साथ, या फिर आपके पास इसको लिख सकते हैं माइनस के यू लिख सकते हैं, और या फिर you minus के ऐसे आता है तो उसको आप माइनस, मतलब कहने मतलब अभी मैंने जो अभी एग्जाम आपको बताया था उसको यूज़ कर लेना है, ठीक है, सिंपली, और अपना काम कर सकते हो, ठीक है। क्लियर हुआ कि नहीं हुआ, तो ये भी आप कर सकते हो। तो फर्स्ट तो प्रूविंग तो बड़ा ईजी था यार, सेकंड प्रूविंग देख लेते हैं, इसको देख लेते हैं, ये क्या है, ये है कि u प्लस यू करेंगे तो टू you कैसे आ जाएगा, u plus u equal to करेंगे तो कितना टू you कैसे आ जाएगा, तो इसको प्रूव कर लेते हैं। बिकॉज आप जानते हैं यार कि u इक्वल टू क्या होता है, वन इंटू यू होता है। तो अप्लाई करिए तो यहाँ से आपका हो जाएगा लेफ्ट हैंड साइड उठा लो, तो क्या हो जाएगा, u प्लस यू है मेरे पास, इसको मैं लिख सकता हूँ one into u and plus one into u, ठीक है। डिस्ट्रीब्यूशन प्रॉपर्टी के अकॉर्डिंग क्या हो जाएगा, तो ये वन प्लस वन और इंटू यू, कौन सी प्रॉपर्टी है मैं आपको याद दिला दूं, या मेरे पास था a plus b into x equal to था मेरे पास ए एक्स प्लस बी एक्स, ये था। तो आई होप इससे आप ब्रेक करना समझ रहे होगे कैसे ब्रेक किया हो गया। तो इसमें एक्स मैंने ले लिया कॉमन, ठीक है। तो जब हम इससे ये लिख सकते हैं तो इससे ये नहीं लिख सकते हैं, बिल्कुल लिख सकते हैं, तो इस प्रॉपर्टी से ये लिखा गया, ठीक है। तो ये मैं इसको लिख सकता हूँ और वन प्लस वन को बोल सकता हूँ टू, और ये मेरे पास यू, तो मतलब ये मेरे पास आ जाएगा टू you, ठीक है, ये मेरे पास राइट हैंड साइड हो जाएगा। तो हो गया प्रूफ, ठीक है, सिंपल तरीके से, कोई बड़ा काम नहीं है। तो आई होप आपको ये हमारे पे वेक्टर की जो सीरीज मैंने आपको बताई है वो पूरी तरीके से समझ में आया होगा, ठीक है। और हम आपको नेक्स्ट लेक्चर में डिस्कस करेंगे, ठीक है, वेक्टर सब स्पेस के बारे में। और फिलहाल अभी जो मैंने डिस्कस किया, आज क्या डिस्कस किया, vector space क्या होता है, ठीक है, मैंने वो डिस्कस किया आपके सामने। vector space, तो vector space क्या होता है, vector space के लिए मेरे पास दो कंपोजिशन होते हैं, एक होता है इंटरनल कंपोजिशन, इंटरनल कंपोजिशन, और एक होता है मेरे पास एक्सटर्नल कंपोजिशन, एक्सटर्नल कंपोजिशन अगर आप मोस्टली vector space prove करना चाहते हैं, मैंने आपको बताया था कि इंटरनल कंपोजिशन का मतलब हुआ कि वी प्लस लेकर चलेंगे, एक्सटर्नल कंपोजिशन हुआ हमारे पास वी सॉरी एक्सटर्नल कंपोजिशन मतलब ये हुआ कि स्केलर मल्टीप्लिकेशन दिखाएंगे आप, वेक्टर एडिशन, और इस, इसमें था स्केलर मल्टीप्लिकेशन अगर आप दिखाते हैं, ठीक है। और इसमें थे हमारे पास फाइव प्रॉपर्टीज़ थी। इसमें मेरे पास क्या था, इसमें मैंने आपको बताया था कि आप खाली मोस्टली क्या दिखाते हैं, स्केलर के साथ एक वेक्टर का मल्टीप्लाई करके वो भी दिखाएंगे, वेक्टर में बिलोंग कर रहा है मेरे पास। और साथ साथ मैंने बताया डिस्ट्रीब्यूशन लॉज जो होते हैं, तीन जो लॉज बताए थे, यूनिटी प्रॉपर्टी बताई थी मैंने आपको। अगर ये सभी होल्ड करते हैं तो मैं उनको बोलता हूँ vector space. और मोस्टली अगर मुझे चेक करना होता है ना तो मैं क्या करता हूँ, तीन प्रॉपर्टी मात्र चेक करता हूँ, एक तो जीरो वेक्टर चेक कर लेता हूँ, एक स्केलर मल्टीप्लिकेशन चेक कर लेता हूँ और वेक्टर एडिशन चेक कर लेता हूँ, ठीक है। ये तीन प्रॉपर्टी से चेक करके मुझे पता चल जाता है वेक्टर एडिशन vector space मेरा है या नहीं है। तो हमने ये सीखा था। फिर उसके बाद हमने कुछ बेसिक एग्जाम्पल सीखे थे, उसके बाद फिर मैंने कुछ इसके क्वेश्चन सीखे थे, ठीक है, जो कि इनके प्रॉपर्टी के बेस पर हमारे क्वेश्चन थे। तो नेक्स्ट जो लेक्चर आएगा मेरे पास वो लेक्चर हमारा होगा, ठीक है फ्रेंड्स, वो लेक्चर होगा मेरे पास वेक्टर सब स्पेस के बारे में होगा, वेक्टर सब स्पेस, ठीक है। वेक्टर सब स्पेस के बारे में आपको मैं बहुत बड़ी सीरीज बनाने वाला हूँ। इसमें vector space की जितनी प्रॉपर्टीज होती हैं, डेफिनेशन होता है, कैसे हम लोग vector space चेक करते हैं, और डेफिनेशन से रिलेटेड भी हमारे पास जो भी एग्जाम्पल्स होंगे, क्वेश्चंस होंगे, उनके बारे में हम डिस्कस करेंगे। और बहुत ही बड़ी लेक्चर बनेगा, लगभग डेढ़ दो घंटे हम आपको बताएंगे वीडियो से, ठीक है, पढ़ाएंगे। तो अगर आप हमारे चैनल में नए हो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और दोस्तों में भी लाइक करें। Thanks for watching this video.